वीरभद्र वीरभद्र शिव का एक छोटा सा हिस्सा है शिव खुद हिन्सा नहीं करना चाहते थे तोनोंने अपना एक बाल लिया और उसे वीरभद्र में बदल दिया शिव के जीवन में एक ऐसी स्थिती पैदा हुई थी जहां एक बहुत बड़ा अन्याय हुआ था जिसकी वज़े से उनकी पत्नी सती उसका शिकार हुई और उन्होंने खुद को जला लिया था जब शिवने ये सुना तो वे कुछ करना चाहते थे पर उनके कुछ हिस्से इतने शांत थे कि उनका सिस्टम युद के लिए तयार नहीं था तो उन्होंने अपना एक बाल निकाला और उससे वीरभद्र को पैदा किया वीर यानि बहादुर या साहसी वीर शब्द असल में वीर शब्द से बना है वीरे का अर्थ है शुक्राणू यानि वो बीज जिससे मनुश्य का जन्म होता है ये दोनों पहलू आपस में जुड़े हुए हैं यानि शिव के जीवन का महत्वपून पहलू ये है कि उन्होंने कभी अपना शुक्राणू नहीं गिराया तो इसका महत्वपस यही है कि शरीर की बुन्यादी जीवन उर्जा को शारिरिक रूप से बिखेरने और बच्चे पैदा करने के बचाए उन्होंने उसी उर्जा का इस्तमाल चेतना के शिखर पर पहुँचने के लिए किया उनकी उर्जा सिर के उपर से बिखरती है किसी भी योगी को तब तक योगी नहीं कहा जा सकता जब तक की वे अपने सिर के उपर से उर्जा नहीं चलकाते तो वीर भदर सिर्फ एक बाल थे, सिर्फ एक बाल और उन्होंने ऐसी तबाही मचाई कि अकेली ही उन्होंने उस राजा की पूरी सेना को खत्म कर दिया जिसने ये अन्याई किया था इस कहानी से ये बताने की कोशिश की गई है कि क्योंकि शिव ने अपने सिर के उपर से अपना वीरे छलकाया था इसलिए उनके बाल इतने शक्तेशाली थे कि सिर्फ एक बाल से पूरी सेना नश्ट हो गई और एक बार जब कोई इनसान बच्चे पैदा करने की प्रक्रिया में शामिल नहीं होता है तब सोभाविक रूप से उसका शरीर से लगाव बहुत कम हो जाता है जब उसका शरीर से लगाव बिलकुल कम हो जाता है तब उसमें डर की भावना मौजूद नहीं होती है और जब डर नहीं होता तो वो सभाविक रूप से बहादूर होता है वीरता इसी का परिणाम है खर शरी ओिंग बिलकुल कम रहादूर है